कहते हैं कि confidence is good but over confidence is bad, क्योंकि जब हमें ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है तो हम डेवलप करते हैं superiority complex, जिसके चलते हम लोगों को कमतर समझने लगते हैं। नतीजा, हमारे अपने लोग हमसे दूर हो जाते हैं या फिर कई बार हमें खुद एम्बैरेसिंग सिचुएशन का सामना करना पड़ता है। superiority complex को कैसे पहचाने, कैसे जाने कि ये हमारे अंदर डेवलप हो रहा है, क्या लक्षण होते हैं और साथ ही इससे कैसे बचा जा सकता है, आज ये जानेंगे। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं life coach Mahesh Sharma. Mahesh Sharma ji, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
Mahesh ji से हम ये जानेंगे कि आखिरकार कब और कैसे आदमी superiority complex को डेवलप करता है और जब आदमी के अंदर इस तरह की भावना आ जाती है तो फिर उसका बिहेवियर क्या होता है। इससे जुड़ा हुआ कोई सवाल अगर आप पूछना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है zero one two zero three double nine double one double one और साथ ही आप में एसएमएस भी कर सकते हैं। एसएमएस नंबर है five six double zero six eight. Mahesh ji, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि superiority complex असल में है क्या, क्योंकि कोई आदमी जब पैदा होता है तो उसके अंदर इस तरह का कोई कॉम्प्लेक्स नहीं होता, लेकिन वक्त के साथ साथ बॉर्न एंड ब्रॉटअप और बहुत सारी ऐसी कंडीशंस होती हैं जो आदमी के अंदर बहुत सारे बिहेवियरल चेंजेस पैदा करती हैं। तो superiority complex को कैसे आदमी पहचान सकता है?
देखिए सर, superiority complex को अगर हम देखें तो कई तरह से ये आता है, कई वजह से आता है, फैमिली बैकग्राउंड की वजह से आता है। कई बार आपने देखा होगा मेल डोमिनेंट हाउस है, वहाँ पर जब हम देखते हैं ज़्यादातर मेल्स में ये पाया जाता है कि आप देखते हैं कि घर के जो बड़े हैं वो अपने आप पूरे घर को चला रहे हैं और डोमिनेट करते हैं हाउस को, तो वहाँ से कॉम्प्लेक्स जनरेट होता है हमारे अंदर कि we are the head of the family. इस तरह से होम से जनरेट होता है, हमारे एनवायरनमेंट से जनरेट होता है कि आसपास हम देखते हैं अपने, हमारे फ्रेंड सर्कल, हमारा समाज जिसमें हम रहते हैं वहाँ से जनरेट होता है। लेकिन बेसिक अगर इसका देखा जाए तो superiority complex कहीं ना कहीं साइकोलॉजी की भाषा में कुछ इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स जो हमारे अंदर है उसको मास्क करने के लिए हम लोग ओढ़ लेते हैं अपने ऊपर।
जी, यानी कि कहने का मतलब आपका यह है कि कहीं ना कहीं हमारे अंदर कोई इंफीरियर भावना होती है और उसको हम छिपाने के लिए अपने आप को बेहतर दिखाने की कोशिश करते हैं।
Yes, this what I am talking.
जी, तो ये superiority complex है। लेकिन एक बहुत बड़ी वजह है कि कई बार आदमी के अंदर superiority complex आने पर उसे अपना हर फैसला सही लगता है, तो उस चक्कर से कई बार वो गलतियां भी कर बैठता है। तो इस सिचुएशन को कैसे समझें कि आदमी आज इस स्टेज पर आ चुका है कि वो गलत फैसले ले रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी वो संभलने की कोशिश नहीं कर रहा है, उसे लग रहा है कि उसका गलत फैसला भी सही है, लाख कहने के बावजूद भी वो नहीं समझ रहा है।
देखिए, superiority complex जब हम बात कर रहे हैं तो हम बार-बार superiority complex का नाम ले रहे हैं और कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं ओवर कॉन्फिडेंस, सेल्फ कॉन्फिडेंस और superiority complex के अंदर।
अच्छा।
It's entirely different issues तीनों के तीनों। सेल्फ कॉन्फिडेंस तब होता है जब आप किसी काम को लगातार करते रहते हैं, उसके अंदर आपका एक कॉन्फिडेंस जनरेट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर कोई गेम खेलता रहूं तो मेरे अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस जनरेट हो जाएगा और मैं उस गेम में परफॉर्म करता रहूंगा।
जी।
लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे भी फील्ड्स में मैं एक्सेल करता हूँ। तो ये सेल्फ कॉन्फिडेंस है। ओवर कॉन्फिडेंस ये होता है कि जब मैं एक्सपीरियंस के थ्रू जान लेता हूँ तो मैं ये ये मानना शुरू कर देता हूँ कि now it is very easy, I can handle it without knowing the complexity of that situation. ये ओवर कॉन्फिडेंस है।
जी। जी।
बट superiority complex तब है जब सेल्फ ऑब्सेशन आ जाए कि सेल्फ ऑब्सेशन कि हम तो ऐसे ही हैं, हम तो ऐसा ही करते हैं, मेरी जो बात है मैं ही सही हूं, बाकी सब लोग तो मतलब मेरे से नीचे हैं।
सेल्फ ऑब्सेशन, ठीक।
अपने आप को सुपीरियर साबित करना अलग चीज है, दूसरों को नीचा दिखाना एक अलग चीज है। तो superiority complex से जो ग्रस्त है आदमी, वो इस हद तक चला जाता है कि वो दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश करता है।
जी, लेकिन फिर आदमी पहचाने कैसे? क्योंकि ये बात हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं, हमारे लिए डिस्कस करना आसान है, लेकिन जो आदमी superiority complex के चलते आ, गलत फैसले ले रहा है, उसके लिए पहचान करना मुश्किल होता है कि उसके अंदर इस तरह का कॉम्प्लेक्स है या फिर आ, वो इसका शिकार है, तो उसे कैसे रियलाइज हो ये चीज?
देखिए, सबसे मुश्किल बात superiority complex में यही है कि जिसको होता है वो नहीं पहचान पाता।
जी।
इसी वजह से बहुत बार देखा गया है कि इन लोगों को जिनको ट्रीटमेंट की आवश्यकता है, ट्रीटमेंट भी नहीं मिल पाती, क्योंकि जो साइकोलॉजिस्ट हैं, जो साइकियाट्रिस्ट हैं, जिनके पास जो डॉक्टर्स हैं या जो काउंसलर्स हैं, उनको भी इनको लगता है कि उनको क्या मालूम है।
हम्म, ठीक है।
So they are so superior superior from inside कि वो कहते हैं ये क्या जानते हैं मेरे बारे में, तो वो हेल्प नहीं लेना चाहते, और जब वो हेल्प नहीं लेते उनको हेल्प नहीं मिल पाती, इस वजह से ट्रीटमेंट भी पूरा नहीं हो पाता। तो बहुत मुश्किल है उस इंसान के लिए जानना कि मेरे में superiority complex है।
जी।
लेकिन जो आसपास के लोग हैं, फैमिली के, फ्रेंड्स, वो सब उनको दिख जाता है कि superiority complex है, क्योंकि उस टाइम पर वो किसी की परवाह नहीं करते, वो सिर्फ अपने बारे में सो सेल्फ सेंटर्ड कि उनको अपने आसपास कुछ भी दिखाई नहीं देता।
जी। जी।
तो अगर आपको ऐसा कोई शख्स दिखता है, जैसे हमारे जो व्यूअर्स हैं वो भी जान पाए कि superiority complex है या सेल्फ कॉन्फिडेंस है, अगर वो शख्स इतना ज्यादा अपने में इन्वॉल्व है कि हमेशा अपनी बातें करेगा, अपने बारे में बोलेगा कि जो मैं बोल रहा हूं वो ठीक है, मेरी बात को सुनो, मेरे ऑर्डर्स को मानो, और अगर आप उनकी बातें नहीं मानते तो वो आप पर हावी हो जाते हैं, that is superiority complex.
क्या हम ये कह सकते हैं कि प्राउड या फिर superiority complex एक ही चीज है, इसमें कुछ फर्क है?
फर्क है।
जी।
प्राउड एक हद तक अगर है, प्राउड का मतलब ये होता है कि मैंने कोई काम किया, मैंने इसका यूज किया कि मैंने ये काम किया, दैट्स प्राउड। लेकिन वो प्राउड अगर हर चीजों के लिए हो जाता है, प्राउड एक किसी पर्टिकुलर चीज के लिए होता है कि मैंने लाइफ में ये अचीव किया है तो मैं ऐसा हूं, लेकिन अगर वो प्राउड जीवन के हर क्षेत्र में लागू हो जाए तो वो superiority complex बन जाता है। जैसे कि अगर जो चीज मुझे मालूम भी नहीं है फिर भी उसके बारे में मेरे अंदर ये फीलिंग आती है कि मैं इसके बारे में जानता हूं और को, कोई इसके बारे में नहीं जानता, that's becomes a superiority complex.
जी।
So it it is basically, अगर हम यहाँ बताना चाहें तो सेल्फ ऑब्सेशन की स्थिति में जैसे ही पहुंचता है तो it becomes a disease.
Ji.
It requires medical help, it requires some professional help.
Hmm,
But जो प्रॉब्लम हमने डिस्कस की कि हमें तो लग रहा है जो देख रहा है, लेकिन जिसके साथ हो रहा है उसको नहीं लगता ये चीज।
बिल्कुल, जिसको है उसे नहीं लगता। जी, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि proud sometime is good, sometime is bad, but superiority complex is always bad. मैं आपसे ये जानना चाहूंगा, जिस आदमी में superiority complex होता है उसका बिहेवियर किस तरह का होता है?
एब्सोल्युटली।
देखिए, अगर उसको देखें, आप अपने आसपास भी देखें या हम भी नोटिस करते हैं कई बार कि आपको वो शख्स बहुत टाइट मिलेगा, मतलब he is not flexible basically, flexibility नहीं होती है। किसी भी चीज को अगर उसने कह दिया है तो अगर वो गलत भी है तब भी वो उससे बैकअप नहीं करता, वो उसको डिफेंड करता है।
अच्छा।
ये this is one of the biggest you know observing observing methods है। वो उसको डिफेंड करेगा कि जो मैंने कह दिया वो ठीक है। दूसरी चीज, वो अपनी बातों को लागू करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, क्योंकि एक बार अगर उन्हें कोई चीज बोल दी, चाहे वो ठीक है या गलत है, उनको ये लगता है कि this should be followed word to word.
अच्छा।
तो वर्काहोलिक्स होते हैं, बहुत ज्यादा वर्काहोलिक होते हैं और लोगों से भी उतना ही काम करवाना चाहते हैं उसी कंडीशंस में जिस कंडीशन में वो करते हैं।
जी।
तो ये कुछ चीजें हैं। और एक और, और अच्छी चीज यहां पर मुझको अभी भी बताना अच्छा लगेगा आपको, इमोशनल बिल्कुल नहीं होते।
अच्छा।
इमोशंस उनके लिए एक तरह का ये मान लीजिए कि इट्स अ डेंजर.
अच्छा।
सो अगर उनके सामने कोई इमोशनल चीज आप रखते हैं या इमोशनल होते हैं तो वो उसको स्ट्रेट फॉरवर्ड रिजेक्ट कर देते हैं कि this is your weakness.
इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं उनके अंदर फियर ऑफ इंटीमेसी भी रहता है।
एब्सोल्युटली, इसलिए उनके जो मैरिज में रिलेशंस हैं वो बहुत ज्यादा स्ट्रेन्यूअस होते हैं, फ्रेंडशिप रिलेशन स्ट्रेन्यूअस होते हैं और ज्यादातर उनके जो फ्रेंड्स होते हैं वो सिर्फ काम के फ्रेंड्स होते हैं।
जी। जी।
यानी वो फ्रेंड्स भी अगर आप उनमें देखें तो वो ये बोलते हैं कि यार इस शख्स से जितना काम निकालना है काम निकाल लो, अदरवाइज फ्रेंडशिप नहीं हो सकती इनसे। तो वो भी फ्रेंडशिप भी एक मतलब की होती है उनके साथ। इवन जो हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप है वो भी मजबूरी के साथ आगे चल रहे होते हैं। तो it's a very difficult situation basically.
जी, यानी कि अगर आपके अंदर superiority complex है तो रिलेशनशिप पर भी इसका असर पड़ता है। आप अपने आप को बेहतर समझने लगते हैं, रिश्तों को आप अहमियत नहीं देते हैं। नतीजा ये होता है कि लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। महेश जी, मैं आपसे ये जानना चाहूंगा, कई लोग ये भी कहते हैं कि जब आदमी को ज्यादा सफलता मिल जाती है तब उसे superiority complex हो जाता है, क्या ये सही है?
देखिए, इसमें बहुत बड़ा मिथ है ये कि अगर आपके पास पैसा आ गया, आपके पास पावर आ गई तो आप superiority complex से ग्रस्त होंगे।
पावर आ गई।
यहां पर एक जो साइकोलॉजिकल ट्रुथ है इसके पीछे वो ये कि जब भी पैसा या पावर आपके पास आती है तो जो भी चीज आपके अंदर है वही इंक्रीज होती है।
हम्म, हम्म।
अगर आपके अंदर शुरू से ही काइंडनेस और लव है वो इंक्रीज हो जाएगा, लेकिन अगर आपके अंदर शुरू से ही ये डोमिनेंट की भावना है, शुरू से ही आपकी कॉम्प्लेक्स है आपके अंदर, अगर इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स भी है तभी वो सुपीरियरिटी में चेंज हो जाता है।
ठीक है।
यानी अगर आपके अंदर शुरू से ही वो चीजें हैं जो पहले ये पावर और पैसा नहीं था इसलिए दबी हुई थी, अब जब पावर और पैसा आ गया आपके पास तो ये बाहर निकल के आ जाती है।
जी। अच्छा। जी।
तो ये ऐसा नहीं है कि कोई आदमी चेंज होता है, बेसिकली पहले उसको वो मौका नहीं मिला था और आज वो रिवेंज की स्थिति में आ जाता है कि अब मेरे पास पैसा है, मेरे पास पावर है, तो वो चीज दिखाई देने लगती है।
हम्म, हम्म।
इसलिए ये मिथ है कि पैसा और पावर आदमी को प्राउडी बनाता है।
जी।
प्राउडी वो पहले से था, बट पैसा और पावर उसको दिखा देता है।
बिल्कुल, यानी कि यह जानना बेहद ज़रूरी है कि अगर हमारे अंदर superiority complex है और आज हम सफल हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि सफलता के चलते हमारे अंदर superiority complex आ गया है। दरअसल ये कहीं ना कहीं हमारे अंदर पहले से ही था और आज सफलता मिलने के बाद हम इसको बाहर शो भी करने लगे हैं। एक छोटे से ब्रेक के लिए हम यहाँ पर रुक रहे हैं, लेकिन ब्रेक के बाद भी जानेंगे कि आखिरकार हम कैसे superiority complex से बच सकते हैं और साथ ही अगर हमारे अंदर इस तरह का कॉम्प्लेक्स डेवलप हो जाता है तो पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में क्या-क्या परेशानियां उठानी पड़ती हैं, ये भी जानेंगे।